नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सावन के महीने में भगवान शिव की पूजा करने का विशेष महत्व है। भगवान शिव को बिल्वपत्र सबसे ज़्यादा प्रिय है, क्योंकि बिल्वपत्र अर्पित करने से भगवान शिव की कृपा मिलती है। अब देखिए, बिल्वपत्र चढ़ाने के कुछ नियम हैं। उन नियमों का अगर आप ध्यान नहीं देते तो बिल्वपत्र चढ़ाने का फल आपको नहीं मिलता। तो सावन माह की शुरुआत हो चुकी है और भगवान शिव का सबसे प्रिय महीना है, तो भगवान शिव की पूजा बहुत ही शुभ फलदायी है। वैसे तो शिव जी एक लोटा जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन हर तरह के मनोकामना के लिए अलग-अलग वस्तु उनको अर्पित करने का विधान है। ऐसे में आज हमारा चर्चा है बिल्वपत्र पर। देखिए, भगवान शिव अपने भक्तों पर कोई भी कष्ट आने ही नहीं देते और पुराणों की माने तो भगवान शिव जो श्रावण का माह है पृथ्वी पर भ्रमण करने आते हैं, इसलिए सावन में शिव जी की पूजा का महत्व बहुत ज़्यादा है। शिव पूजा में वैसे तो बहुत सारी बातों का ध्यान रखा जाता है और बिल्वपत्र अर्पित करने से शिव की कृपा बरसती है। तो किन बातों का ध्यान रखें? देखिए, जब आप भगवान शिव को belpatra अर्पित करते हैं तो पहला बात यह है कि आप बिल्वपत्र हमेशा उल्टा यानी कि चिकना सतह शिवलिंग की तरफ हो और जो रुखड़ा भाग है वो ऊपर की तरफ हो, तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। दूसरी बात, बिल्वपत्र अर्पित करते समय आप हमेशा अपने हाथ के दाहिने हाथ के अनामिका फिंगर, तो यानी कि जो आपके रिंग फिंगर है, अंगूठा यानी थंब, मध्यमा उंगली यानी मिडल फिंगर, अंगूठा, अनामिका उंगली और मध्यमा उंगली से यानी तर्जनी उंगली और कनिष्ठा उंगली को आप साइड रखें यानी ऊपर की ओर, और उससे आप तीन उंगली से बिल्वपत्र को पकड़कर फिर अर्पित करें और साथ ही बिल्वपत्र अर्पित करने के साथ जल भी अर्पित करें। या आप वैसे द्रव एक ही साथ नहीं कर पा रहे तो आप चाहे तो बिल्वपत्र जल वाले लोटे में डालकर भी अर्पित कर सकते हैं, या फिर पहले बिल्वपत्र अर्पित करें फिर जल अर्पित करें। भगवान शिव को बिल्वपत्र के तीन पत्ती या फिर तीन पत्तियों वाला गुच्छा अर्पित करना चाहिए। तीन पत्ती वाला जो बिल्वपत्र होता है, धार्मिक मान्यता है कि मूल भाग में बिल्वपत्र के सभी तीर्थों का वास होता है। तो श्रावण के माह में बिल्वपत्र चढ़ाते वक्त आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि belpatra कभी भी अशुद्ध नहीं होना चाहिए।
यानी कि पहले चढ़ाए हुए belpatra को आप फिर से धोकर चढ़ा सकते हैं। फायदे क्या हैं belpatra अर्पित करने के? देखिए, सावन में शिवलिंग पर belpatra अर्पित करने से वैवाहिक जीवन सुखमय रहता है, संतान सुख की प्राप्ति होती है, बड़ी से बड़ी रोग परेशानी पीड़ाएं दूर होती है, अदालती मुकदमा जो भी है मुश्किलें वो समाप्त हो जाती है। सिर्फ belpatra कभी भी अर्पित ना करें, बल्कि जल के साथ अर्पित करें। तो शिव जी की जो पूजा में belpatra अर्पित होता है, इसके पीछे एक पौराणिक कथा है। समुद्र मंथन के समय कई चीज़ों के साथ विष भी निकला और ये विष चारों ओर फैलने लगा। पूरी सृष्टि को बचाने के लिए भगवान शिव ने इस विष को अपने कंठ में धारण कर लिया, इसलिए महादेव को नीलकंठ भी कहा जाता है। तो विष के प्रभाव से भगवान शिव के शरीर में ताप बढ़ने लगा, जिसकी वजह से आसपास का वातावरण जलने लगा। तो उस समय के एक वैद्य की सलाह से देवी देवताओं ने भगवान शिव को belpatra खिलाया और जल से स्नान करवाया। इसके बाद भगवान शिव के शरीर में उत्पन्न गर्मी शांत होने लगी। तभी से भगवान पर belpatra चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है। तो belpatra के साथ इसीलिए जल भी अर्पित किया जाता है। इससे भगवान शिव को शीतलता मिलती है और उनका आशीर्वाद मिलता है। लेकिन हमेशा तीन पत्तियों वाला belpatra ही चढ़ाना चाहिए। अगर तीन पत्ती से ज़्यादा पत्ती है तो और भी अच्छा, लेकिन कटा फुटा हुआ belpatra कभी भी शिव जी को अर्पित ना करें। जब भी belpatra अर्पित करें, पहले शुद्ध जल से धो लें, फिर गंगा जल आप उस पर छिड़क कर फिर शिव जी पर अभिषेक करें। और belpatra चढ़ाते समय नमः शिवाय या ओम नमः शिवाय का जप करें तो जीवन के सारे संकट दूर हो जाते हैं। स्कंद पुराण कहता है कि एक बार माँ पार्वती के पसीने की बूंद मंदराचल पर्वत पर जा गिरी। इससे वहाँ एक पौधा उगा जो बाद में belpatra के पेड़ के रूप में परिवर्तित हो गया। तो belpatra औषधीय गुणों से भरपूर है। इनसे दवाइयाँ भी बनती है, कई तरह की बीमारियाँ भी ठीक होती है। लेकिन आज हमारा चर्चा है कि belpatra पर वो कौन सा जादुई अक्षर है जो अगर आप लिख दें तो शिव देंगे वरदान, आपकी सारी मनोरथ शीघ्र पूरी होगी। तो एक बार नारद जी ने भगवान भोलेनाथ की स्तुति की और पूछा, प्रभु आपको प्रसन्न करने के लिए सबसे उत्तम और सुलभ साधन क्या है? हे त्रिलोकीनाथ, आप तो निर्विकार और निष्काम हैं, आप सहज ही प्रसन्न हो जाते हैं। फिर भी मेरी जानने की इच्छा है कि आपको सबसे ज़्यादा क्या प्रिय है। तो नारद जी की जिज्ञासा को देखते हुए भगवान शिव ने कहा, नारद, वैसे तो मुझे भक्त के भाव सबसे प्रिय है, लेकिन फिर भी आपने पूछा है तो मैं उत्तर जरूर दूंगा।
मुझे जल के साथ साथ belpatra बहुत प्रिय है और जो लोग अखंड belpatra मुझे श्रद्धा से अर्पित करते हैं, मैं उन्हें अपने लोक में स्थान देता हूँ। भगवान का जवाब सुनकर नारद जी महादेव और माँ पार्वती की वंदना कर अपने लोक चले गए। अब नारद जी के प्रस्थान के बाद माँ पार्वती ने भगवान शिव से पूछा, हे प्रभु, मेरी यह जानने की बड़ी उत्कृष्ट इच्छा हो रही है कि आपको belpatra इतनी प्रिय क्यों है? कृपा करके मेरी जिज्ञासा शांत करें। तब शिव जी कहते हैं, हे शिवे, बिल्व के पत्ते मेरी जटा के समान हैं। उसका त्रिपत्र यानी तीन पत्ते ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद हैं। शाखाएं समस्त शास्त्र का स्वरूप है। बिल्व वृक्ष को आप पृथ्वी का कल्प वृक्ष समझिए और ब्रह्मा विष्णु शिव स्वरूप हैं। हे पार्वती, स्वयं महालक्ष्मी ने शैल पर्वत पर बिल्व वृक्ष के रूप में जन्म लिया था और इस कारण भी बेल का वृक्ष मेरे लिए अति प्रिय है। महालक्ष्मी ने बिल्व का रूप धरा, यह सुनकर माँ पार्वती कौतूहल में पड़ गई। माँ पार्वती कौतूहल से उपजी अपनी जिज्ञासा को रोक न पाई और उन्होंने पूछा कि देवी लक्ष्मी ने आखिर बिल्व वृक्ष का रूप क्यों लिया? आप यह कथा विस्तार से बताएं। फिर भोलेनाथ ने देवी पार्वती को कथा सुनानी शुरू की। महादेव ने कहा कि हे देवी, सतयुग में ज्योति रूप में मेरे अंश का रामेश्वर लिंग था। ब्रह्मा आदि देवों ने उसका विधिवत पूजा अर्चना किया और इसका परिणाम यह हुआ कि मेरे अनुग्रह से वाणी देवी सबकी प्रिया हो गई और भगवान विष्णु को सतत प्रिय हो गई। मेरे प्रभाव से भगवान केशव के मन में वाग देवी के लिए जितनी प्रीति उपजी थी वह स्वयं लक्ष्मी को नहीं भाई। अब लक्ष्मी देवी का श्रीहरि के प्रति मन में कुछ दुर्भाव पैदा हो गया और वह चिंतित और रुष्ट होकर चुपचाप परम उत्तम श्री शैल पर्वत पर चली गई और वहां उन्होंने घोर तप करने का निर्णय लिया। उत्तम स्थान चयन करने लगी तो महालक्ष्मी ने उत्तम स्थान निश्चय करके मेरे लिंग विग्रह की उग्र तपस्या प्रारंभ कर दी और उनकी कठोरतम होती तपस्या जा रही थी। यह हे परमेश्वरी, कुछ समय बाद महालक्ष्मी जी ने मेरे लिंग विग्रह से थोड़ा ऊर्ध्व में एक वृक्ष का रूप धारण कर लिया और अपने पत्तों पुष्पों द्वारा निरंतर मेरी पूजन करने लगी। इस तरह महालक्ष्मी ने कोटि वर्ष तक घोर आराधना की। अंततः उन्हें मेरा अनुग्रह प्राप्त हुआ। मैं वहां प्रकट हुआ और देवी से इस घोर तप की आकांक्षा पूछकर वरदान देने को तैयार हुआ।
तब महालक्ष्मी ने मांगा कि श्री हरि के हृदय में मेरे प्रभाव से वाग्देवी के लिए जो स्नेह हुआ है वह समाप्त हो जाए। तो शिवजी बोले, मैं महालक्ष्मी को समझाया कि श्री हरि के हृदय में आपके अतिरिक्त किसी और के लिए कोई प्रेम नहीं है। वाग्देवी के प्रति उनका प्रेम नहीं अपितु श्रद्धा है। यह सुनकर लक्ष्मी जी प्रसन्न हो गई और फिर से भगवान श्री हरि विष्णु के हृदय में स्थित होकर उनके साथ रहने लगी। तो इस कारण हरिप्रिया उसी वृक्ष रूप में सर्वदा अतिशय भक्ति से भरकर यत्नपूर्वक मेरी पूजा करने लगी। तो हे पार्वती, इस कारण बिल्व का वृक्ष, उसके पत्ते, फल, पुष्प मुझे अति प्रिय हैं। मैं निर्जन स्थान में बिल्व वृक्ष का आश्रय लेकर रहता हूँ और बिल्व वृक्ष को सदा सर्वती तीर्थ में, सर्वदेव में मानना चाहिए। इसमें तनिक भी संदेह नहीं है, क्योंकि belpatra, बिल्व पुष्प, बिल्व वृक्ष अथवा बिल्व काष्ठ के चंदन से मेरी पूजा जो करता है वह भक्त मेरा अति प्रिय है। और belpatra के वृक्ष को शिव के समान ही समझो, वह मेरा शरीर है। जो belpatra पर चंदन से मेरा नाम अंकित करके मुझको अर्पण करता है, मैं उसे सभी पापों से मुक्त कर अपने लोक में स्थान देता हूँ। हे देवी, उस व्यक्ति को स्वयं लक्ष्मी जी भी नमस्कार करती है जो बिल्व से मेरा पूजन करता है। जो बिल्व मूल में प्राण छोड़ता है उसको रुद्र देह प्राप्त होता है। और मेरी पूजा के लिए बेल के उत्तम पत्तों का ही चयन करना चाहिए। चिकना भाग शिवलिंग के ऊपर रहेगा। और एक बात हमेशा याद रखिए कि belpatra में चक्र और वज्र नहीं होना चाहिए और belpatra में कम से कम तीन पत्ते जरूर हों। तीन से लेकर ग्यारह पत्ते तक होते हैं। जितने ज़्यादा पत्ते होंगे उतना ही अच्छा है। अगर आपको ज़्यादा पत्ते मिल जाते हैं तो शिव जी को अर्पित करने के बाद उठाकर उसको सुखाकर संभाल कर रख लें, ये जीवन में खुशियाँ बढ़ाता है। और अगर belpatra ना हो तो बेल के वृक्ष का दर्शन ही कर लें, उससे भी पाप नष्ट हो जाते हैं। दूसरे का चढ़ाया हुआ belpatra का कभी अनादर ना करें। चलिए आप जानते हैं कि belpatra में क्या लिखें और कैसे लिखें। देखिए, सबसे पहली बात, जब आप शिव जी को अर्पित करने के लिए belpatra लेकर आएंगे तो उसको आप फ्रेश कर लें। आपके पास जितना भी belpatra है, पाँच, ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ, एक भी है तो भी चलेगा। अब इस पर चंदन घिस लें, सफ़ेद चंदन, लाल वाला नहीं। इससे आप डंठल, belpatra के डंठल के सहारे ही राम लिख सकते हैं। राम इसलिए क्योंकि राम जी को वो उनके आराध्य हैं, शिव जी के। भगवान श्री हरि शिव जी को भजते हैं और शिव जी श्री हरि को, तो राम शब्द वो हमेशा ही जपते हैं। तो राम लिखिए, या फिर आप तीनों पत्ते पर जैसे ओम नमः शिवाय है वो लिख दीजिए। इससे भी आपके जीवन की परेशानियां समाप्त होती है और आप विधि पूर्वक उन्हें अर्पित करें। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।